हेलो एवरीवन, आप सभी का The E nub पर स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम IGNOU के Assignment का Last Date extend होगी या नहीं होगी उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। आज से दो दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि IGNOU का Assignment सबमिशन का इस बार Last Date 30 सितंबर है। Assignment कैसे जमा होना है, किस तरह से ऑनलाइन ऑफलाइन का क्या पूरा प्रक्रिया है, किसका मेन रोल रहता है, सारा कुछ मैंने उस वीडियो के अंदर में बताया था। पर फिर भी बहुत सारे बच्चों के मेरे पास कमेंट मैसेज आ रहे थे कि सर अभी तक हमारा Assignment बन नहीं पाया है, किसी कारण से डिले हो गया, अब क्या Assignment सबमिशन की Last Date extend होगी जिससे हम अपना भी Assignment सबमिट करवा सकें। तो मैंने आपको लास्ट वीडियो में ही बताया था कि पूरा जो Assignment से रिलेटेड जो भी फैसले होते हैं, जो भी पूरा पावर होता है, आपके रीजनल सेंटर और स्टडी सेंटर का होता है, ठीक है। और हर स्टडी सेंटर का अलग अलग नोटिफिकेशन इसके रिगार्डिंग में आता है, हर रीजनल सेंटर का अलग अलग नोटिफिकेशन आता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं दिल्ली के अंदर में रहता हूँ, ठीक है, दिल्ली के अंदर में टोटल तीन रीजनल सेंटर हैं, R C one, R C two, R C three. R C one का एग्जाम्पल लेकर चलते हैं तो आर सी वन के अंदर में टोटल दस स्टडी सेंटर आते हैं। दस में से तीन स्टडी सेंटर ऐसे हैं जिनका Last Date में कोई चेंजेस नहीं हुआ, मतलब उन्होंने अपने सभी स्टूडेंट्स को बोला कि तीस तारीख तक ही आपको अपना Assignment सबमिट करना है, तीस सितंबर तक ही। पर सात ऐसे स्टडी सेंटर थे जिन्होंने अपना डेट चेंज कर दिया। चेंज करके क्या रखा, तो दस तारीख किसी ने रखा, किसी ने पंद्रह तारीख रखा, किसी ने बारह तारीख रखा, जो भी उनके हिसाब से जो डेट सुटेबल था उन्होंने रख लिया, ठीक है। तो ये नहीं देख सकते कि अगर किसी का डेट चेंज हुआ है तो हमारा भी चेंज हुआ है या नहीं हुआ है। इसके बारे में जो प्रॉपर जानकारी आपको अपने रीजनल सेंटर और स्टडी सेंटर से ही मिलेगा। अगर कोई भी स्टूडेंट का जो Assignment नहीं बना पाया अभी तक और सोच रहा है कि मेरा डेट तो तीस तारीख था, अब बना नहीं पाऊंगा, छोड़ देते हैं, तो उसके लिए सजेशन यही रहेगी कि एक बार अपने स्टडी सेंटर पर जाकर पता कर लें कि उनका Last Date क्या है, ठीक है, क्या उन्होंने Last Date बढ़ाया है नहीं बढ़ाया है। कई बार वो ऑफिशियली अपडेट नहीं कर पाते हैं साइट पे, तो वहाँ पर जाकर एक बार पता कर लें जिससे आपको इसके बारे में प्रॉपर जानकारी मिल सके। लास्ट टाइम मैंने ये भी बताया था कि किस तरह से आप ऑनलाइन अपने रीजनल सेंटर के रिगार्डिंग में जो भी अपडेट है वो कैसे चेक कर सकते हैं, वो मैंने आपको लास्ट टाइम वीडियो में बताया था। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो देख लीजिए, जिससे आपको उसके बारे में जानकारी मिल जाए। नॉर्मली आपको करना क्या होता है, रीजनल सेंटर के बारे में अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो यहाँ पर आपके रीजनल सेंटर के रिगार्डिंग में एक वेबसाइट मिल जाता है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर रीजनल सेंटर वेबसाइट आ जाता है और यहाँ पर पूरे ऑल ओवर इंडिया के अंदर में जो भी रीजनल सेंटर है उनका प्रॉपर यहाँ पर आ जाता है। आपका जो भी रीजनल सेंटर है, जैसे दिल्ली टू हो गया, दिल्ली थ्री हो गया, ठीक है, दिल्ली टू टू पे क्लिक करोगे तो Assignment के रिगार्डिंग में जो भी आपका अपडेट है यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन कॉर्नर के अंदर में दिख जाएगा। जैसे यहाँ पे आ रहा है Assignment सबमिशन गाइडलाइंस, तो इस तरीके करके आपको यहाँ पे अपडेट मिल जाएगा और आप उसके बारे में देख सकते हो। इस वीडियो का समअप यही निकलता है दोस्तों कि जो भी Assignment सबमिशंस पावर होती है वो आपके रीजनल सेंटर और स्टडी सेंटर के अंदर में होता है। अगर मान लो कोई बच्चा बिहार से या यूपी से पढ़ रहा है, अगर उसका डेट Extend हुआ तो ये जरूरी नहीं कि दिल्ली वालों का भी Extend होगा, ठीक है, या फिर किसी का रीजनल सेंटर कुछ और है और उसका डेट Extend हुआ है तो आपका भी Extend हुआ है। सभी रीजनल सेंटर का अलग अलग नोटिफिकेशन होता है, सभी रीजनल सेंटर का अलग अलग फैसले होते हैं। तो आपका अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है इसके बारे में आपको जानकारी अपने ऑफिशियल पेज पे देख लो जो आपके रीजनल सेंटर का है, जैसे दिल्ली आर सी टू का मैंने देखा, ठीक है, तो उस तरीके से आप देख सकते हो, या फिर आप अपने रीजनल सेंटर में विजिट करके भी वहाँ पे पता लगा सकते हो, ठीक है। तो एक बार तो अपना Assignment को जो भी है आप ट्राई कीजिए कि कंप्लीट करके अपने Last Date से पहले सबमिट करवा पाएँ, और नहीं करवा पा रहे हैं तो ये चीज़ें रह सकती हैं। ऑनलाइन ऑफलाइन का तरीका क्या था सबमिशन का, वो मैंने आपको लास्ट वीडियो में ही बता दिया था, ठीक है। और जैसे ही आप आर सी है, जैसे जो भी आपका रीजनल सेंटर है उसकी वेबसाइट पे जाओगे तो वहाँ पे भी आपको प्रॉपर आइडिया मिल जाएगा कि ऑनलाइन कैसे सबमिट करना है, ऑफलाइन कैसे सबमिट करना है, मेल करना है या विदाउट मेल करना है, सब कुछ वहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. और भी इस तरह की जानकारी के लिए हमारे The E nub चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आपको टाइम टू टाइम इस तरह की अपडेट्स मिलती रहेंगी। तो bye bye, take care, all the best. Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। All the best.